हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी कहानी है एक मोहब्बत ऐसी भी का भाग सात। एक तरफ अनाया खुश थी, दूसरी तरफ अनजानी आशंकाएं उसे घेर रही थी। वह जानती थी अयान यह जानकर बहुत खुश होगा और शायद पापा भी अयान को अब स्वीकार कर लें, क्योंकि उनके पास अब कोई रास्ता बचा नहीं था। पर अयान जल्दी वापस नहीं आएगा तो अनर्थ हो जाएगा, क्योंकि वह ज़्यादा दिनों तक इस प्रेगनेंसी को छुपा नहीं सकती थी। उसने दिन गिनने शुरू कर दिए थे अयान के वापस आने के। इस बीच एक दिन वह कॉलेज से वापस आते ही उसे चक्कर आ गए और वह गिर पड़ी। उसे जब होश आया तो वह खुद को एक हॉस्पिटल के बेड पर पाई। मासी उदास चेहरा लेकर उसके पास बैठी हुई थी। उसने कमज़ोर आवाज़ में मासी से पूछा, मासी मुझे क्या हुआ था? मासी ने उसके बालों को सहलाते हुए उत्तर दिया था, कुछ नहीं बेटा, तू बहुत कमज़ोर है इसलिए बेहोश हो गई थी। अनाया ने आंखें बंद कर ली। उसके निचले पेट में असहनीय दर्द हो रहा था। उसे डर लग रहा था कि कहीं उसके बच्चे को कुछ हुआ ना हो। यह सिर्फ उसका बच्चा नहीं है, अयान की अमानत उसके पास है जो उसे संभाल कर रखना है। तभी मासी की आवाज़ उसे सुनाई पड़ी, बेटा अब मुझे समझ आया कि तू आजकल इतना चुप चुप क्यों रहती थी। कौन सा गम खाए जा रहा था तुझे? किस वहशी ने तुझसे तेरी खुशी छीन ली थी बता बेटा, और खुद को इसके लिए दोषी क्यों समझती है? पर भगवान का शुक्र है समय पर हमें पता चल गया और बच्चे को निकालना आसान रहा। इतना सुनते ही अनाया का दिल धक से रह गया। वह पागलों की तरह चिल्ला उठी, क्या किया है आपने, आप लोगों ने मेरे बच्चे के साथ? बताओ मौसी, कहाँ है मेरा बच्चा? वह मासी को पकड़कर बुरी तरह झकझोर रही थी और मासी उसे हैरानी से देखे जा रही थी। तो क्या अनाया को सब पता था? वह एक बार कांप गई, पर इससे पहले कि अनाया से कुछ कहती वह फिर से बेहोश हो गई थी। उसके चिल्लाने की आवाज़ सुनते ही डॉक्टर, महेंद्र और मासा वहां दौड़कर आए थे। डॉक्टर ने अनाया को इंजेक्शन देते हुए कहा था, ऐसा अक्सर देखा जाता है कि ज़बरदस्ती के कारण आए बच्चे पर भी ऐसी लड़कियों का स्नेह छलकता है। यही तो अंतर है हमारी दुनिया में लड़का और लड़कियों में। मिस्टर महेंद्र, जहां एक इंसान इस तरह किसी लड़की के शरीर से खेलता है, वहीं वह लड़की उस रेपिस्ट को नफरत करते हुए भी उस बच्चे से प्यार करने लगती है, क्योंकि वह एक माँ ही होती है। महेंद्र चुप थे। डॉक्टर ने उनकी तरफ देखते हुए कहा, पर मुझे लगता है आपको शैतान पर केस करना चाहिए। अगर हम इस तरह छोड़ देंगे तो वह ना जाने ऐसे कितने गुनाह करता रहेगा और समाज में खुलेआम घूमेगा। महेंद्र ने दुखी स्वर में कहा, हम मिडिल क्लास लोग हैं, कर ही क्या सकते हैं डॉक्टर, और हम तो उसे पहचानते भी नहीं हैं, पर आपके बेटे तो पहचानती है ना, वह गवाही देगी, आप उसे मत रोकिए। क्या वह नहीं चाहेगी कि उसकी ज़िंदगी बर्बाद करने वाले को सज़ा मिले? मासा ने रूढ़ आवाज़ में उत्तर दिया, देखिए डॉक्टर, आपकी बहुत मेहरबानी है कि हमारे रिक्वेस्ट करने पर आपने बच्चे को निकाल दिया, पर अब सिर्फ इतना बताइए, हम हमारी लड़की को घर कब तक ले जा सकते हैं? डॉक्टर ने चलती हुई निगाहों से मासा को देखते हुए कहा, अजीब इंसान हैं आप, आपको इस लड़की का दर्द नहीं दिखता? उसे भी न्याय पाने का हक है ना, और वो तो तभी मिलेगा जब उस इंसान को सज़ा मिलेगी। महेंद्र अपने हाथ जोड़ते हुए बोले, डॉक्टर साहब, मैं एक पैर से लाचार इंसान कहाँ कहाँ भागता फिरूंगा, कृपा हमें जाने दीजिए और इसके बारे में किसी को ना बताएं, मेरी बच्ची बर्बाद हो जाएगी, उसका मैं विवाह तक नहीं कर पाऊंगा, हमें माफ़ करें डॉक्टर। डॉक्टर ने महेंद्र का हाथ पकड़ते हुए कहा, मैं समझता हूँ, ठीक है, आज शाम को आप इसे घर ले जा सकते हैं। कुछ दिन बीत गए पर अयान नहीं लौटा। अनाया की हालत दिन ब दिन बिगड़ रही थी। वह न किसी से बात करती और न कॉलेज जाती थी। चुपचाप अपने कमरे में बैठकर रोती रहती। सोनू ने इतना समझा था कि दीदी के साथ ज़रूर कुछ बुरा हुआ है, पर क्या ये नहीं समझ पाया था। पर दीदी का चेहरा देखकर वह सहम सा गया था। उसे अब बस इतना ही समझ आता था, शायद अयान भैया ही सब कुछ ठीक कर सकें, इसलिए वह मोहन भैया से बार बार अयान भैया के बारे में पूछता रहता था, पर मोहन को कुछ भी पता नहीं था। पर अनाया ने उस दिन के बाद अयान के बारे में सोनू से पूछना छोड़ दिया था। एक तरफ अयान को वह क्या जवाब देगी, यह चिंता खाए जा रही थी, दूसरी ओर ढेर सारी शिकायतें थी उसकी। अयान क्यों इस तरह उसे छोड़कर चला गया? उसके आज के इस हालत का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ अयान था और कोई नहीं। अगर जाना ही था तो आया क्यों था उसकी ज़िंदगी में? फिर उसकी सोच भटक जाती कि कहीं कुछ बुरा तो नहीं हो गया अयान के साथ। फिर वह अपने सहमे हुए दिल को सांत्वना देती थी कि अगर ऐसी अनहोनी होती तो उसे ज़रूर पता चलता, कोई ना कोई बताता ज़रूर। पर अयान के गैंग के लोग भी चुप थे, इसका मतलब उन्हें पता है अयान कहाँ है, पर अयान ने मना कर रखा है बताने को। ढेर सारा गुस्सा और नफरत उसके दिल में उपजने लगती उस इंसान के लिए जिसे उसने कभी टूट कर प्यार किया था। धीरे धीरे अनाया ने खुद को संभाल लिया था। चार महीने बीत चुके थे, अयान वापस नहीं आया था। अनाया के मन में ढेर सारे अभिमान, नाराजगी, शिकायत थी उन लोगों के लिए जिन्हें वह चाहती थी, अयान और पापा।
अयान जो उसके इस हालात का जिम्मेदार है और पापा, उन्होंने अपनी बेटी के दिल की बात नहीं समझे, सिर्फ दुनिया का ख्याल किया है। वह चाहती थी इन दोनों को छोड़कर वह दूर चली जाए और वह अपनी स्टडी कंप्लीट करके यहीं करना चाहती थी। उसे सोनू और मासी से अब भी प्यार था, पर उस जानवर मासा से उसे सबसे ज़्यादा नफरत थी जो अभी भी उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरता रहता था। एक दिन जब वह कॉलेज के लिए तैयार हो रही थी, पापा ने उन्हें बुलाया था और घोषणा की थी, अब आपको कॉलेज जाने की ज़रूरत नहीं है। अनाया अंदर तक कांप गई। उसने कमज़ोर आवाज़ में कहा, पर पापा मैं पढ़ना चाहती हूँ, मैं अब ऐसी कोई हरकत नहीं करूँगी, प्लीज़ पापा। महेंद्र थोड़ी देर उसे घूरते रहे, फिर उन्होंने गंभीर आवाज़ में कहा था, ठीक है, अगर शादी के बाद आपका पति पढ़ाना चाहे तो आप पढ़ लेना। अनाया ने अविश्वास भरी आवाज़ में पूछा था, शादी? हाँ, आपका विवाह मेरा सबसे बड़ा दायित्व है और इससे मैं मुक्त होना चाहता हूँ। लड़का बहुत अच्छा है, मेरा ही स्टूडेंट था, यहाँ इसी शहर में अच्छी नौकरी लग गई है, उससे आप खुश रहेंगी। अनाया ने व्यंग भरी आवाज़ में बोली, अगर आपको मेरी खुशी की इतनी परवाह होती तो आप मेरे बच्चे को मुझसे नहीं छीनते पापा। महेंद्र ने उसे देखते हुए गुस्से से कहा, आपको शर्म नहीं आती ऐसा कहते हुए? वो पाप की गठरी। पर अनाया चिल्लाई, वो पाप नहीं, मेरे और अयान के प्यार की निशानी थी। क्या शादी हो जाने से सब कुछ पुण्य में बदल जाता है? अयान ने मुझसे कभी ज़बरदस्ती नहीं की पापा, जो हुआ मेरी मर्जी से हुआ, पर आपको तो अब मेरी मर्जी की भी परवाह नहीं है। बांध देना चाहते हैं किसी के साथ भी, पल्ला झाड़ लेना चाहते हैं अपनी जिम्मेदारी से। महेंद्र ने थप्पड़ जड़ दिए उसके गाल पर और चिल्लाए, तू मेरी बेटी नहीं है, यह तूने साबित कर दिया है आज। तू अपनी माँ की बेटी है, गंदा खून आखिर गंदा ही होता है। अनाया की आंखों से आंसुओं की धार बह चली। उसने रुंधे हुए आवाज में उत्तर दिया, मुझे आप जो कहना है कह सकते हो, पर मेरी माँ को नहीं। मैंने सदा आपका साथ दिया, मम्मा को दोषी देती रही, पर अब समझती हूँ मैं कि कुछ तो हुआ होगा जो मम्मा आपसे अलग हुई। आप जैसे लोगों को अपनों की परवाह नहीं, बस समाज की चिंता लगी रहती है। अपना दामन सफ़ेद जो बनाए रखना है आप लोगों को, पर आपको क्या पता ये समाज कितना घिनौना है, कैसे कैसे सफ़ेद पोश यहाँ छुपे रहते हैं। अयान उनसे कई गुना अच्छा है और मैं सिर्फ उससे ही शादी करूँगी, किसी और से नहीं। आपने मुझसे पूछे बगैर मेरा बच्चा छीन लिया, अब अयान को नहीं छीन सकते, यही मेरा फैसला है। वह हाँफ रही थी और महेंद्र उसे अवाक सा देख रहे थे। इतनी आग है इस लड़की में, ये क्या उस अयान का असर है? इस उम्र में शायद ऐसा ही होता है जब भले बुरे का ज्ञान भी नहीं रहता। जिस बच्ची ने उनसे कभी ऊंची आवाज़ में बात तक नहीं की, आज उन्हें अपना फैसला सुना रही थी।
उन्होंने देखा अनाया अपने कमरे में जा रही थी। उनकी आवाज़ कमरे में गूंजी, रुक जा अनाया, तो मेरा फैसला भी सुन ले। आज से ठीक एक महीने बाद तेरी शादी है सुमित से। इस बीच अगर तू घर से भागने की कोशिश की या अयान से मिलने की या उस तक अपना कोई मैसेज पहुंचाने की, तो मैं अपने आप को ख़त्म कर दूंगा। अनाया ने अविश्वास भरी आंखों से उन्हें देखते हुए कहा, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। तो महेंद्र ने गुस्से भरी आवाज़ में कहा, करूँगा, क्योंकि उस जिल्लत भरी ज़िंदगी से बेहतर होगा कि ज़िंदगी को ही ख़त्म कर देना। समझ ले तू, या तो इस घर में तेरी डोली जाएगी सुमित के घर या मेरी अर्थी। अब फैसला तेरे हाथ में है। अनाया टूट गई थी पूरी तरह। अपनी खुशी के लिए पापा के जीवन की बलि वह नहीं सोच सकती थी और वह जानती थी पापा कितने जिद्दी हैं, ज़रूर ऐसा कुछ कर डालेंगे। कितनी बार सोचा था अपने जीवन का ही अंत कर डाले, फिर सोनू का चेहरा सामने आ जाता जो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता था और आजकल सहमा सहमा सा रहता था। और अयान, क्या वह जी पाएगा अनाया के बिना? शायद जी जाए, पर अनाया के जाने के बाद वह उस दलदल में और भी धंसता जाएगा जहाँ से वापस निकलने के लिए वह तड़प रहा है। नहीं, वह अपनी जान नहीं दे सकती। बस अयान के आने का इंतज़ार के सिवा कोई चारा नहीं है उसके पास। इस एक महीने के अंदर वह यहाँ आ जाए और किसी तरह पापा को मना ले तो अनाया की सोच दूर दूर तक चली जाती थी। वह आशा का दामन अब भी पकड़े हुए थी, शायद सब ठीक हो जाए, सब कुछ। अयान वापस आया था और आते ही उसने अनाया से कांटेक्ट करने की कोशिश की थी, पर अनाया उसका कॉल रिसीव नहीं कर रही थी और ना ही उसके मैसेज का कोई जवाब दे रही थी। अयान सचमुच डर गया। वह अनाया के घर के बाहर नज़र गड़ाए था, अगर अनाया दिख जाए तो। फिर उसे ऋषिका से पता चला कि अनाया ने कॉलेज जाना छोड़ दिया है। यह सुनते ही वह बहुत डर गया था। ज़रूर उसके जाने के बाद कुछ अनहोनी हुई है अनाया के साथ। वह अब बस सोनू का इंतज़ार कर रहा था जो उसे सब कुछ बता सकता था। दूसरे दिन सोनू स्कूल जाते हुए देखा। अयान ने तुरंत उसे पकड़ा और प्रश्नों की बौछार कर दी। सोनू, तेरी दीदी कहाँ है? कॉलेज क्यों नहीं जाती? मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही है? तो सोनू ने गुस्से से कहा, मुझे आपसे बात नहीं करनी, पापा को पता चला तो बहुत मारेंगे। पर मुझे आपको बताना है कि मैं आप पर बहुत गुस्सा हूँ। मैंने क्या किया सोनू? क्योंकि आपने मेरी दीदी को बहुत तकलीफ दी है। वह कितना रोई, आपके बारे में रोज़ पूछती थी। उन्होंने खाना खाना छोड़ दिया था और पता है एक दिन बेहोश होकर गिर गई थी, उन्हें हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। उसके बाद से किसी से बात भी नहीं करती और कॉलेज भी नहीं जाती हैं। मुझसे भी बात नहीं करती, अपने कमरे में ही पड़ी रहती हैं। और अब तो बड़े पापा ने दीदी की शादी पक्की कर दी है और उन्हें कसम दे दी है कि आपसे ना मिले और ना बात करे। मैं आप पर बहुत गुस्सा हूँ, कहकर वह दौड़कर भाग गया। पर अयान के तो जैसे पाँव तले ज़मीन ही नहीं थी। ये क्या कह रहा था सोनू, जिसकी ज़िंदगी उसका प्यार इतनी तकलीफ़ में है। नहीं, उसे कुछ करना होगा। वह महेंद्र के पास जाएगा और उसके पैरों पर गिर जाएगा। वे अनाया के साथ ऐसा नहीं कर सकते। वो बुरे इंसान नहीं है, ज़रूर उनके प्यार को समझेंगे। अयान के दिल में एक आशा की किरण जागी, पर यह इतना भी आसान नहीं था। उसे समझ में आ गया कि उसके जाने के बाद अनाया के साथ ज़रूर बहुत बुरा हुआ है। किसी ने उनके गोवा में मिलने की बात उसके पापा को बताई होगी और वो इंसान अब ज़िंदा नहीं बचेगा, पर उससे पहले उसे महेंद्र से बात करनी होगी। अयान अपने ही ख्यालों में खोया हुआ था। तभी राजू अंदर आया और अयान का चेहरा देखते ही समझ गया, ज़रूर कुछ बुरा हुआ है भाई के साथ। उसने चिंतित स्वर में पूछा, भाई क्या हुआ? कुछ नहीं। तो राजू अयान के सामने आकर बोला, भाई अब आप मुझसे भी छुपाने लगे। भाभी जी से मिले क्या? कैसी हैं वो? सब ठीक है ना? अयान अब टूट गया। उसने राजू को सोनू की बातें बताते हुए कहा, ज़रूर किसी ने हमारे गोवा वाली बात अनाया के पापा को बता दी होगी, इसलिए वो भड़क गए हैं। राजू ने गुस्से में कहा, अभी भाभी से फ़ोन पर पता लगाओ कौन है वो, मैं उसके हाथ पैर तोड़कर बराबर कर देता हूँ। नहीं राजू, अनाया फ़ोन नहीं उठा रही है, शायद उसके पापा ने कसम दे दी होगी। तो एक काम करते हैं, जिसके साथ उसकी शादी होने वाली है उसे ही उठा लाते हैं। ऐसा डराऊँगा कि वो शहर छोड़कर भाग जाएगा, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। अयान ने तुरंत इनकार करते हुए कहा, नहीं राजू, ऐसा कभी मत करना, क्योंकि अनाया के पापा मुझसे और भी नाराज़ हो जाएँगे और जिसने हमारे बारे में उसके पापा को बताया होगा उसे पता चल चुका होगा कि मैं वापस आ गया हूँ। अब वो हमारी एक एक हरकत पर नज़र रखेगा। भाभी को ही किसी तरह यहाँ लेकर आता हूँ और मैं जानता हूँ अगर आप कहोगे तो वो सारी दुनिया से छोड़कर आपके साथ चली आएगी। आप दोनों रुबीना दी के पास चले जाओ। नहीं राजू, इतना आसान नहीं है सब कुछ। अनाया मेरे लिए दुनिया छोड़ सकती है पर अपने पापा को नहीं। तो फिर आप क्या करोगे भाई? मैं उससे मिलने की कोशिश करता हूँ, अगर नहीं मिल पाया तो उसके पापा के पास जाऊँगा, उनके पैरों में गिरकर हमारी खुशी की भीख मांगूँगा। मैं भगवान से यही प्रार्थना करूँगा कि उसके पापा मान जाएँ, वरना बड़ा अनर्थ हो जाएगा भाई। महेंद्र को पता चल चुका था कि अयान वापस आ गया है। अब वो थोड़ा डरे हुए थे। उन्हें समझ आ चुका था अनाया अयान से बहुत प्यार करती है और शायद उसके लिए वह कुछ भी कर सकती है। दूसरी ओर उन्हें अयान से भी डर लग रहा था।
इतने दिनों में मासा ने उन्हें अयान के खानदान के बारे में, उसके काम के बारे में बहुत सारा गलत जोड़ तोड़ कर बोल चुका था। इसलिए महेंद्र को अब यह डर भी लगने लगा था कि अयान सुमित को कुछ नुकसान न पहुंचाए। दूसरी ओर सबसे बड़ा डर यह था कि अगर सुमित को अयान अनाया के रिश्ते के बारे में पता चले तो कहीं वो इस शादी से इनकार न कर दे। महेंद्र को ये बात सुमित के घर वालों से पता चली थी कि सुमित अनाया को स्कूल के दिनों से ही पसंद करता था और अपने मम्मा से कहता भी था कि अगर मैं शादी करूँगा तो महेंद्र सर की बेटी अनाया से। महेंद्र को लगा सुमित को पहले ही अयान अनाया के बारे में बता देना चाहिए, इसलिए उन्होंने एक दिन सुमित को घर पर बुलाया और उसे बताया कि अयान नाम के इस बुरे शख्स ने अपने प्यार में उनकी मासूम बेटी अनाया को फंसा लिया था और शारीरिक संबंध भी बना लिए थे, जिससे अनाया प्रेग्नेंट भी हो गई थी और उन्हें उसका गर्भपात करवाना पड़ा। इस वजह से अनाया थोड़े शौक में है, पर वो चाहते हैं कि अपने एकमात्र बेटी को किसी तरह उस अयान से बचा सके। अगर ये सब जानकर भी सुमित अनाया को अपना ले तो वो सुमित का यह एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। कहते उनकी आवाज़ भर आ गई। सुमित ने हल्की मुस्कान के साथ कहा, सर, मैं अनाया को आज से नहीं, स्कूल लाइफ से जानता हूँ। वह सचमुच बहुत अच्छी लड़की है और मासूम भी। और इंसान से गलती तो होती ही है, अनाया से भी हुई और वो उसकी सज़ा भुगत चुकी है। मैंने जो सोचा था अब शायद उससे कभी मुलाकात ही नहीं होगी, पर मेरी इसी शहर में नौकरी मिलना और आपका मुझसे अनाया के रिश्ते की बात करना, मुझे लगता है हमारी जोड़ी ऊपर से ही बनी हुई है। और आप चिंता ना करें, मैंने ट्रांसफ़र की अर्जी दे दी है। हमारी शादी होते ही हम यहाँ से चले जाएंगे और हाँ, साथ में आप भी चलेंगे। मुझे पता है अनाया आपके बिना और आप अनाया के बिना नहीं रह सकते। महेंद्र की आंखें भर आई सुमित की बातें सुनकर। उन्होंने गदगद होकर सुमित के हाथ पकड़ लिए और कहा, आपका एहसान होगा बेटा अगर आप उसे यहाँ से ले जाओ, और मैं जानता हूँ आपका प्यार, आपकी अच्छाई उसे सब भुला देगी और वो आपके साथ खुश रहेगी। सुमित ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं भी बहुत खुश होऊंगा अगर अनाया मेरी लाइफ पार्टनर बनेगी और खुश रहेगी। पर क्या मैं एक बार अनाया से बात कर सकता हूँ? ज़रूर बेटा, मैं उसे यहीं बुलाता हूँ। अनाया चुपचाप खिड़की के पास खड़ी थी। ऐसा लग रहा था वह कमरे में अकेली ही है। सुमित कुछ देर यूं ही बैठा रहा, फिर बोल पड़ा, अनाया। अनाया चौंक गई थी। यह इंसान तो उसे ऐसे बुला रहा मानो कितने दिनों से पहचान हो, पर उसने अपना चेहरा उसकी तरफ नहीं घुमाया था, क्योंकि आंखें तो आंसुओं से भरी हुई थी जो वो किसी को दिखाना नहीं चाहती थी। यह उसका अपना दर्द था और उसे वह अपने ही दिल में छुपा कर रखना चाहती थी। सुमित ने धीरे से कहा, अनाया, तुम शायद मुझे भूल गई हो, पर मैं तुम्हें कभी नहीं भूला और बचपन से तुम्हें पसंद करता हूँ।
आज जब सर ने तुमसे रिश्ते की बात की तो मेरे जैसा खुशनसीब कोई नहीं है। मुझे ऐसा ही लगता है, पर मुझे तुम्हारी पसंद का, तुम्हारी खुशी का भी ख्याल रखना है। क्या तुम इस रिश्ते से खुश हो? क्या तुम मेरी जीवन संगिनी बनना पसंद करोगी? अनाया को लगा वह अयान के बारे में इसे बता दे। वह बता दे कि यह शादी उसकी मर्ज़ी के बगैर हो रही है और वह सिर्फ़ और सिर्फ़ अयान के साथ खुश रह सकती है। पर अचानक उसकी नज़र खिड़की से बाहर लॉन में गई जहाँ पापा अपनी लाठी के सहारे बेचैनी के साथ टहल रहे थे। शायद उन्हें डर था अनाया सब कुछ बता न दे। अनाया को पापा की बातें याद आ गई। अगर तूने इस शादी से इनकार किया तो मैं खुद को जला लूँगा, खत्म कर दूँगा खुद को। उसने अपने आंसुओं को पीते हुए कहा, पापा की खुशी में ही मेरी खुशी है। सुमित ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे पता है, बचपन से ही देखता आया हूँ, तुम अपने पापा से कितना प्यार करती हो, पर बीच में कुछ साल की दूरी शायद कुछ बदल दिया हो। शायद तुम किसी और को पसंद करती हो या कोई भी प्रॉब्लम मुझसे शेयर कर सकती हो तुम। अनाया आँसू पोंछते हुए बोली, आपको मेरी लाइफ के बारे में कुछ पता नहीं है, जानते तो खुद मुझसे दूर भागते। सुमित उठकर उसके पास आ गया और उसके हाथों को हौले से पकड़ते हुए बोला, मुझे पता है अनाया, फिर भी मैं तुम्हें अपनाने के लिए तैयार हूँ और अगर तुम किसी और को चाहती हो तो मैं पीछे हट जाऊँगा। अनाया ने उसकी तरफ़ एक बार देखा और अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, आप नहीं करेंगे तो कोई और आ जाएगा, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। इतना कहकर वह वहाँ से चुपचाप चली गई, पर सुमित को मानो सारे जहाँ की खुशी मिल गई थी। वह बुदबुदाया और मन ही मन बोला, मैं वादा करता हूँ अनाया, तुम्हें सारे जहाँ की खुशियाँ दूँगा और इतना प्यार दूँगा कि तुम अयान को पूरी तरह भूल जाओगी। एक हफ़्ते तक अयान अनाया के फ़ोन का इंतज़ार करता रहा, पर उसका फ़ोन बंद था। अयान रोज बास्केटबॉल कोर्ट में उसका इंतज़ार करता रहता, पर राय देखते हुए उसकी आँखें मानो पथरा गईं, पर अनाया नहीं आई। सोनू भी अब बाहर आना बंद कर चुका था। स्कूल में छुट्टियाँ चल रही थी, वरना अयान उसे स्कूल जाते हुए ज़रूर पकड़ता। एक दिन राजू सुमित के बारे में सारी जानकारी इकट्ठा करके ले आया। राजू बोला, भाई भाभी जी को बचपन से जानता है और उनके पापा का स्टूडेंट रह चुका है। मैंने पता लगाया मिडिल क्लास फैमिली से है। पर अयान से कोई उत्तर न पाकर उसने खुद से ही कहा, कहो तो उस लड़के को उठा लाऊं और हाथ पैर तोड़ दूँ। हाँ ऐसा ही कर जिससे मैं अनाया के पापा की नज़रों में और गिर जाऊँ। तो राजू गुस्से से चिल्लाया, तो ठीक है, बैठे रहो ऐसे हाथ पर हाथ धरकर, और फिर भाभी जी की शादी के बाद या तो लड्डू बांटना या अपने सर के बाल नोचना। अचानक अयान उठ खड़ा हुआ और बोला, मैं जा रहा हूँ उसके घर, मैं उसके पापा के पैरों पर गिरकर अपने प्यार की भीख मांगूँगा। वो जो करने को कहेंगे करूँगा, मेरी अनाया को मैं किसी और के हाथ पर सौंपने नहीं दूँगा।
जाओ भाई, कहीं देर ना हो जाए। अयान ने कुछ और सोचा था और हुआ कुछ और। महेंद्र भी कम अनुभवी व्यक्ति नहीं थे। अयान को देखते ही वे समझ गए, अयान उनसे या तो विनती करेगा या धमकाएगा। इसलिए वे तुरंत अपना हाथ उसके सामने जोड़ दिए और दुखी आवाज़ में बोल पड़े, अयान, हम इज्जतदार घर से हैं और हमारे जैसे इंसानों की इज्जत उनके बेटी से होती है। प्लीज़ मेरी बेटी से कोई रिश्ता मत रखो, उसकी शादी फिक्स हो गई है। ऐसे में अगर उसकी कोई बदनामी हुई तो मैं अपनी जान दूंगा। और तुम जानते हो अनाया मुझे कितना प्यार करती है। क्या मेरी जान चले जाने पर वो तुमसे कोई रिश्ता रख पाएगी? प्लीज़ हम बाप बेटी को शांति से जीने दो अयान। अयान पहले तो उनकी बातों से हक्का बक्का रह गया, फिर उसे लगा कि अगर वो आज लौट कर चला गया तो फिर कभी अनाया से नहीं मिल पाएगा। इसलिए उसने जवाब दिया, मैं चला जाऊंगा अंकल, पर मैं अनाया के मुंह से सुनना चाहता हूँ कि वह इस शादी के लिए राजी है और जहाँ तक मैं जानता हूँ आप भी अपनी बेटी से बहुत प्यार करते हैं, तो अगर वह इस शादी से खुश नहीं है तो आप उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करेंगे। महेंद्र समझ गया कि अयान ऐसे नहीं जाएगा, अगर अनाया को उन्होंने नहीं बुलाया तो वह कुछ भी कर डालेगा। इसलिए जलती निगाहों से अयान को देखते हुए अनाया को बुलवा भेजा। अनाया ने जैसे ही अंदर कदम रखा, अयान को देखते ही लगा जैसे उसे अपनी ज़िंदगी वापस मिल गई है। उसके दिल ने कहा, जा अनाया, अभी सब कुछ भूल जा और अयान के गले लग जा, वही अब तेरी दुनिया है, तेरी ज़िंदगी है। पर फिर उसे अपने मरे हुए बच्चे की याद आई और ढेर सारा अभिमान और गुस्सा उस इंसान के लिए दिल में आने लगा जिसने उसकी ज़िंदगी के सबसे ज़रूरत के वक्त उसके पास नहीं था। उसने सुना अयान कह रहा था, अनाया क्या तुम इस शादी के लिए राजी हो? मैं जानता हूँ नहीं, ये तुम्हारे पापा तुम पर ज़बरदस्ती थोप रहे हैं, तो ये बात उनको कह दो, किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है और चलो मेरे साथ। महेंद्र अनाया के उत्तर देने से पहले ही बोल पड़े, सोना आज मैं भी देखना चाहता हूँ कि तेरे लिए कौन अहमियत रखता है, अयान या मैं। अनाया ने बिना अयान को देखे कहा, अयान तुम जाओ यहाँ से, हमारे पर्सनल मामले में दखल मत दो। अनाया के उत्तर से अयान का गुस्सा बेकाबू हो गया। उसने चिल्लाकर कहा, मैं जानता हूँ तुम्हारे पापा ने तुम्हें ब्लैकमेल किया होगा अपने प्यार की दुहाई देकर, क्योंकि इन जैसे लोगों को यही तो आता है। तो अनाया बोली, चिल्लाओ मत अयान, अपनी जुबान को लगाम दो और जाओ यहाँ से। महेंद्र ने झट से कहा, इसे ही कहते हैं खानदान और परवरिश, ऐसे उठाई गिरी लोगों की बातें ऐसे ही होती हैं। अयान की आंखें गुस्से से जल रही थी। उसने और भी जोर से दहाड़ा, मिस्टर महेंद्र, आपको किसने अधिकार दिया है मेरे खानदान और परवरिश पर उंगली उठाने का?
मैं आप लोगों को अच्छी तरह पहचानता हूँ, लोमड़ी के खाल में भेड़िए हैं आप सब। अनाया ने खिड़की से बाहर देखा, कुछ लोग जमा हो रहे थे वहाँ। वह कांप गई। पापा की इज्जत गई तो वो कुछ भी कर डालेंगे। उसने अयान को कहा, यहाँ से जाओ अयान। पर अयान आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ते हुए जवाब दिया, नहीं, मैं तुम्हें लिए बगैर नहीं जाऊंगा और अगर तुम नहीं गई तो मैं सब कुछ बर्बाद कर दूंगा। अनाया ने उसे हाथ झटकते हुए कहा, तुम्हें तो बस यही आता है अयान, और सुन लो, मैं तुम्हारे साथ नहीं आ रही। ये शादी मेरी मर्जी से हो रही है। मैं और सुमित एक दूसरे को बचपन से जानते हैं और वह बहुत शरीफ लड़का है और मुझे पसंद है। तुम अगर सच में मुझसे प्यार करते हो तो मेरी कसम, अब कभी हमारे सामने मत आना और ना कोई बखेड़ा खड़ा करना। पापा ने ठीक ही कहा है, मेरा और तुम्हारा कोई मेल नहीं है। अयान ठगा सा अनाया को देखता रह गया। अब कुछ भी बाकी नहीं था, सब कुछ खत्म हो चुका था। अनाया की कसम के बाद वह वहाँ नहीं रुक सकता था, क्योंकि अनाया की ज़िंदगी उसे अपनी जान से, अपनी खुशी से कहीं बहुत ज़्यादा प्यारी थी। उसने एक बार आहत नज़रों से अनाया को देखा और फिर वहाँ से चला गया। अनाया एक कठपुतली की तरह वहाँ से अपने कमरे में गई और बिस्तर पर लेट गई। सोचा था अयान जरूर आएगा और वह दौड़कर उसे लिपट जाएगी, पापा के पैरों पर गिरकर अपने प्यार की भीख मांगेगी। पर उसने खुद अपने हाथों से अपने सपनों का महल तोड़ दिया था। उसे पता था अब अयान कभी वापस नहीं आएगा और वह अपनी अंधेरी दुनिया में खो जाएगी पूरी तरह। अयान ने वापस आकर अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिया। राजू को उसके रोने की आवाज़ बाहर से सुनाई दे रही थी और वह समझ चुका था क्या हुआ होगा। उसका दिल कर रहा था कि महेंद्र की दूसरी टांग भी तोड़ दे। उसे ऐसे लोगों में बहुत नफरत थी जो अपनी इज्जत के लिए अपने बच्चों की खुशी का बलिदान करवाते हैं। वह भाभी जी को वहां से निकाल लाने के लिए प्लान बनाने लगा था और बाहर से ही चिल्लाकर कहा, मैं जा रहा हूँ भाई, भाभी जी को लाने। उस महेंद्र ने कुछ कहा तो उसकी दूसरी टांग भी तोड़ दूंगा। तभी अयान ने दरवाज़ा खोला और दृढ़ स्वर में मना करते हुए कहा, तो ऐसा कुछ नहीं करेगा राजू। राजू ने भाई की लाल लाल सूजी हुई आंखों को देखते हुए समझ गया भाई ने कितने आंसू बहाए होंगे। उसने गुस्से से कहा, क्यों भाई, सिर्फ हम ही बुरे हैं क्या? ये लोग कुछ भी करें कोई गलती नहीं और हम कुछ अच्छा भी करें तो वो बुरा है, ऐसा क्यों? मैं जानता हूँ आप भाभी से सच्चा प्यार करते हैं और उनके लिए कुछ भी कर सकते हैं। हम जैसे लोगों को प्यार करने का भी अधिकार नहीं है क्या? अयान ने दर्द भरी मुस्कुराहट के साथ कहा, नहीं राजू, हमें तो जीने का ही हक नहीं है तो हम अपना हक छीन ही लेंगे भाई। अयान ने ना में सर हिलाते हुए कहा, अनाया ने मुझे अपनी कसम दी है राजू, चाहे मेरा और उसका साथ छूट जाए पर मैं कसम नहीं तोड़ सकता।
एक हफ्ता गुजर चुका था। अयान ज़्यादातर अपने कमरे में ही पड़ा रहता। उसकी तो जैसे ज़िंदगी ही खत्म हो चुकी थी। अनाया की बातें, मुस्कुराहट, उसका अपने प्यार को लेकर डर, सब कुछ याद आता और वह भी टूटता जाता। कितने सपने देखे थे दोनों ने, कितने अरमान सजाए थे, सब कुछ एक झटके से खत्म हो चुका था। एक दिन राजू उसके कमरे में जाकर दुखी स्वर में बोला, भाई आज भाभी जी की शादी है, अगर आज भी आप चुप रहे तो वो सदा के लिए आपसे दूर हो जाएगी भाई, कुछ करो। अयान की आंखें जैसे जल उठी, उसने राजू की तरफ देखा। राजू ने उसे हिम्मत देते हुए बोल पड़ा, भाई कुछ भी करो, मैं आपके साथ हूँ। अयान बोल उठा, चल मेरे साथ। अनाया नई दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी थी। कुछ ही देर में बारात आने वाली थी। बाहर आंगन में मंगल गीत गाए जा रहे थे। लड़की अनाया के हाथों में मेहंदी लगा रही थी। एक लड़की ने सुमित के नाम का एस बहुत ही छोटे अक्षरों में लिखती हुई बोल पड़ी, अनाया दीदी, जीजू को खूब सताना और जब थक जाएं तभी बताना उनका नाम कहाँ लिखा है। हमने ऐसे डिजाइन बना दिए हैं कि उन्हें मिलेगा ही नहीं। सब लड़कियां उसकी बातें सुनकर हंस पड़ी। अनाया की आंखें भर आई। उसने ऐसा तो नहीं सोचा था। उसका तो एक ही सपना था कि उसकी हथेली पर ए लिखा होगा और अयान इतना बुद्धू है, सच में ढूंढ नहीं पाएगा अपना नाम। और तब वह उस पर तरस खाकर खुद ही बता देगी। मासी को उसके आंसू दिख गए थे, इसलिए उन्होंने लड़कियों को डांटते हुए कहा, अब हो गया ना मेहंदी लगाना, तो जाओ बाहर बुला रहे हैं गीत गाने के लिए। उनके जाने के बाद मासी ने अनाया के सर पर हौले से हाथ फेरते हुए कहा, सोना अब आज से सुमित तेरा पति होगा और उसके सिवाय किसी और के बारे में सोचना नहीं। और मैं जानती हूँ सुमित बहुत अच्छा लड़का है, वो तुझे बहुत खुश रखेगा। देखना तू अपने सारे जख्म भूल जाएगी। अनाया ने धीरे से सर हिलाया। अब तो उसे अयान और उसकी यादों को भूलना ही था, क्योंकि उसने खुद अपने पैरों में बेड़ी डाली थी जिसे कोई नहीं काट सकता। तभी सोनू चिल्लाता हुआ आया, बारात आ गई, जीजू बहुत अच्छे दिख रहे हैं मम्मा। तो मासी ने मुस्कुराते हुए कहा, सोना मैं तेरे पास किसी को भेज देती हूँ, मुझे दूल्हे का स्वागत करना है। अनाया ने सर हिलाया और चुपचाप बैठी रही। अब तो बस वो पल आने वाला था जब वह कुछ ही पलों में सुमित की बन जाने वाली थी। उसकी आंखें फिर से बरसने लगी थी। उसे लगा इसी पल वह मर जाती तो इससे अच्छा दुनिया में क्या हो सकता था। उसे रुबीना दी का हंसता हुआ चेहरा याद आया। जब दी को पता चलेगा तो क्या कहेंगी वो। उन्होंने जाते वक्त उससे वादा लिया था कि वो अयान को कभी अकेला नहीं छोड़ेगी। अनाया को राजू का चेहरा और उसका भाभी जी का कहना याद आया। कितना खुश होता था अपने अयान भाई को खुश देखकर। अब वो क्या सोच रहा होगा? अयान ने तो उसे सब कुछ बताया होगा। कहाँ होंगे दोनों? अनाया ने अपने आंसू रोकने के लिए आंखें बंद कर ली और तभी पावर कट हो गया और गुप अंधेरे में अनाया के मुंह को किसी ने रुमाल से दबाया और कुछ ही पल में वह बेहोश हो गई।